दोस्तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर करें दोस्तो आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है हेलो नमस्कार दोस्तो स्वागा थे आपका जियो भी नीज पे दोस्तो इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरे बढ़ी खबर है दोस्तों बिड़ो को एक लाइक जरू के दोस्तों प्रधानमत्री बोले बंगाल हिंसा टीमसी गुंडों की दादागरी इस्वा चंद्र विद्या सागर की भव्य मूर्ती बनाएगे जीहांतों से प्रधानमत्री नरेंद्र मोदी एक रैली को संबोधित कर मैं तो सोच रहा हूँ कि जिस तरीके से ममता दिदी वहां पर यूपी बिहार पुर्वांचल के लोगों पर निसाना साध रही है उसे बाहरी बता करके अपनी राजनीदी कर रही है बहनमायावती इस पर ममता दिदी को जरूर खरी खोटी सुनाएगी लेकिन ऐसा नही हु कुछ बिहार में मेरी रैली जहां पर मंच बनना था वही पर दीदी ने अपनी बड़ी मंच बना दी उन्होंने कहाए कि दीदी का ये रवया मैं बहुत दिनों से देख रहा हूँ अब पूरा देश देख रहा है जियो तो सर पर्धानमत्री मोदी ने कहाए कि टीमसी के ग बिद्या सागर जी के लिए वीजन के लिए संबर्पित हमारी सरकार उसी जगह पर पंच धातु की एक वबे मूर्ती का निर्माड करेगी प्रधारमत्री मोदी ने कहाए कि इस्वचंद बिद्या सागर मात पस्चिम मगाली नहीं बलकि भारत के महान विभुती हैं जो महा कानन तक नेता जी सुभास चंदर से लेकर के स्यामापरसाद मुखरजी तक हमारे चिंतन मनन को बंगाल की उर्जा ने ही प्रभावित किया हैं एक इस्वी सदी में देश को एक बुलंद होसले वाली बहुमत वाली मजबूत सरकार चाहिए प्रधानमत्री मोदी ने कहाए क मजबूत सरकार ही जै जवान जै किसान के नारिक को सकार कर सकती है मजबूत सरकार से ही एक विक्सित भारत का सपना पूरा हो सकता है मजबूत सरकार ही पुरवांचल और पूर्वी भारत का विकास कर सकती है जी हाँ दोस्तों अगली बड़ी खबर हतियारों का आयात करने भाला भारत अब एक्सपोर्ट करेगा मिसाइल, जी हाँ दोस्तों अब तक हमने बस यहीं सुना था कि भारत हथियारों का आयात कर रहा है, कभी मिसाइलों का तक भी तकनीक का अब भारत इससे उल्टा करने वाला है, जी हाँ दोस्तों भारत अब हथियारों का निर्यात करने जा रहा है भारत अब दक्षिन पूर्वे के A.C.I. देसों और खाड़ी देसों को मिसाइलों की पहली खेप का निर्यात करने जा रहा है मिसाइलों का या पहली खेप इसी साल में एक्सपोर्ट किया जाएगा एक अधिकारी ने बताया है कि भारत की मिसाइल तकनीक में दक्षिन पूर्वे A.C.I. देसों के साथ ही खाड़ी देसों ने भी रूची दिखाई है जिसके बाद भारत ने यह फैसला लिया है इंडेक्स एसिया 2019 एक्जिबिशन के दोरान ब्रम्होस एरो स्पेस के एच आर कमडोर एके अयर ने बताया है कि सरकारों के बीच करार के बाद ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि भारत किसी को मिसाइले निर्याद करेगा सभी हमारी तकनीक को पसंद कर रहे हैं वे हमारी मिसाइलों के खरीदने के लिए तत पर हैं जिहां दोस्तों अयर ने बताया है कि अब बजार बदल गया है मिडल इस्ट, साउथ इस्ट, एसिया और साउथ अमेरिका के देसों ने सक्षम कम कीमत के साथ उपकरनों की मांग बढ़ गई है ऐसे में भारत अपनी भूमिका को मजबुत कर रहा है भारत के सामने ऐसे में निर्यात करने का अच्छा आउसर मिल रहा है जी हाँ दोस्तों अगली बड़ी ख़बर मोदी साह से सीधे भेड़ करके फिर बिपक्ष की नेता नंबर एक बन गई है ममता बेनर्जी जी हाँ दोस्तों लोग सबाचुनाओ 2019 की आखरी जंग जो बंगाल में लड़ी जा रही है उस पर पूरे देश की नजर है पच्ची मगाल की मुख्यमंतरी ममता बनर्जी और भारती जंता पार्टी के सिर्ष नेतित्य के बीच आर पार्टी लड़ाई जा रही है ममता पूरे दमखं के साथ बीजेपी का सामना कर रही है तो विपक्ष की दूसरी पार्टिया भी उनका सान ने आ रही है जिया दोस्तों ममता से लेकर के राहूल गांधी और अखलेस यादों ने ममता का साथ समर्थन किया है ऐसे में चुनाव खत्म होते होते एक बार फिर से वहीं इसीती पैदा हो जाएगी जो चुनाव से पहले होई थी जहां ममता बनर्जी के पीछे पूरा विपक्ष खड़ा था और वह अगवाई कर रही थी जिया तो सुकलकत्ता में अमिस्या के रोडसों के दोरान जुबवाल हुआ है उसके बाद चुनाव आयोग का बड़ा एकसंस सामने आया है चुनाव आयोग ने बंगाल में परचार के समय को कम कर दिया है और यह आज रात दस बजे तक खत्म हो जाएगा जिसके बाद ममता बनर्जी लगतार बीजे पी चुनाव आयोग पर निसाना साथ रही है आपको बता दे कि ममता बनर्जी केंदर पर हमलावर हुई तो अन विपक्ष ये पाटिया भी उसके साथ आ गई है अखलेस यादो, तेजस्वी यादो, केस यार, चंदर बाबु नाइडू जैसे नेताओं ने उनके समर्थन में ट्विट किया है तो वहीं कॉंग्रेस और मायावती ने भी प्रेस कॉंफरेंस करके कह दिया है कि वह इस मुद्दे पर ममता बनर्जी के साथ खड़ी है विपक्ष की तरप से एक सूर से कहा जा रहा है कि परधान मंतरी मोदी की रैली दीन में है इसी वज़े से इलेक्षन कमिशन ने रात में लगाया है विपक्ष जब ममता के साथ आया तो उन्होंने भी ट्वीट करके हर किसी का धन्यवाद दिया चुनाव नतीजों से पहले विपक्ष का ये एकता भार्फी जंता पार्टी की चिंता भड़ा सकता है तो वहीं ममता बनर जी को भी विपक्ष नेताओं को एक रेस में आगे खड़ा कर सकता है जहां दोस्तों कई बार ऐसे मौके आए जहां पर किसी एक नेता के पीछे विपक्षी पार्टिया खड़ी हुई नहीं दिखी लेकिन हर बार ममता बनर जी ने एक मिध्या तोड़ दी है कि पिछले कुछ दो महीने पाले ही विपक्ष को एक साथ एक मंच पर लेकर के आई थी ये बिल्कुल वहीं इस्थिती है जो चुनाव से पहले एलान हुआ था जब मामता बनर जी ने केंदर सरकार के खिलाफ अपने साथ राजीव कुमार को लेकर के मोर्चा खोल दिया था मामता बनर जी ने केंदर के खिलाफ 72 घंटे का धारना दिया है 19 जनवरी को मामता बनर जी ने सन्यूक्त रैली में भी बुलाई थी जिसमें 22 विपक्षी दलोने के 44 नेता एक मंच पर थे इस सभी की अगवाई ममता बिनर्जी ही कर रही थी जिहां दोस्तों नेताओं के पहले विपक्ष नेता एक दूसरे से मुलकात करें जिहां दोस्तों अकली बड़ी खबर है अपनी इस योजिना में कामयाब हुए टरंप तो भारतियों को हो जाएगी बले बले जिहां दोस्तों अमेरिका के राष्टपती डोनल्ड टरंप एक ऐसी आवरज नीती लाना चाहते हैं जिसे लागू होने पर लाखो भारतियों को फाइदा होगा एक अहम नीतिगत बयान में टरंप देश की आवरज नीती में अमुल जूल बदलाव करने की घोशना के लिए पूरी तरीके से तैयार नजर आ रहे हैं जो बीदेशियों को मौझूता बैवस्ता से आधार पर तहजीर देगा आपको बता दे कि मौझूदा बेवस्था में पारिवारिक समध्दों को तरजीह दी जाती है इस से हजारों की तादाद में ग्रीन कार्ड का इस्तमाल कर रहे भारतिये पेसेवरों की पीड़ा खत्म हो सकती है जी हाँ तो ट्रम्प के दामाद जेरेड क्रोजर ने इस मुख नई योजना के रूप में सीमा सुरक्षा को मजबूत करने और ग्रीन कार्ड तथा वैद अस्ताई निवासी प्रनाली को दुरूस्त करने पर केंद्रित है जिसे योगिता उच ग्रिडी आधार और पेसेवर योगिता रखने वाले लोगों के आवरज प्रनाली को सुगम बनाये जा सकता है मौजूदा बेवस्था के तहट करीबन 66 फीसदी ग्रीन कार्ड उन लोगों को दिया जा सकता है जिसके परिवारिक संब्द हो और 12 फीसदी ही योगिता पर अधारित हो आला कि इस योजना को अमजी माला पहना कर कॉंग्रेस के विभाजित होकर खास करके आवरज सुधार के मुद्धों पर मुस्लिम भरा काम होने वाला है राष्टपती अपने रिपब्लिकन सांसदों को इस मुद्धे पर समझाने में सफल हो जाएं तो भी सांसद नैसी पॉलिसी के नितित वाले डेमोकरिटी और दूसरे नेता इसके धूर विरूधी में खड़े हैं हाला कि यदि यह नीती अमल में आती है तो लाखो भारतियों को फाइदा पहुच जाएगा जी हाँ दोस्तों अगली बड़ी ख़एर नरेंदर मोधी सरकार के पांच साल जानी है क्या पांच प्लस और पांच माइनस पॉइंट है बिपक्स जहां पांच साल के कई नाकामियों का हवाला दे करके मोधी सरकार पर निसाना साधर रहा है तो आंकडों के हवाले से यूजनाओ की सफलता और अपनी उपलबधिया बताने में जूटी हुई है बीजेपी की तरफ से 2014 में चुनापर चार करते हुए नरेंदर मोधी ने देश को भरस्टचार मुक्त करने देने और विकास के रास्ते पर ले जाने का वादा किया था पांच साल का कारेकाल देख करके जो इस मोर्चे पर मोधी सरकार को सफलता मिली थी और कुछ मोर्चे पर भी असफलता मिली है खास बात यह है कि इस बार के चुनाओ में कुछ अलग ही मुद्दा है 2017 में यूपी में हुए बिधान सबाचुनाओ में उन्होंने नोटबंदी पर भी वोट मांगे थे इस देश की अर्थ बेवस्था और गरीबों का हिदकारी बताया था बीजेपी के तमाम नेता नोटबंदी और जीएसटी को मोधी सरकार का मास्टर स्टोक मानते थे मगर अब 2019 में लोग सबाचुनाओ के इस पर सत्ता पक्छ चर्चा नहीं कर रहा है कानून बेवस्था यू तो राज्य का विसे है मगर देश के गोर अक्छा के नाम पर माव बिलिंची की घटनाओ को चलते मोधी सरकार विपक्छ के निसाने पर रही है वजह रही है कि जादतर राज्यों में बीजेपी की सरकार रही है गोर अक्छकों के हिंसा पर विपक्छ मुकर होकर के सरकार पर सामबरदाईक सोहर्द का ताना बना बिगाने का आरोप लगा रही है जी हाँ दोस्तों आए जानते हैं वो पाच सफलता है और असफलता क्या है बीजेपी की मुदी सरकार की यह सबसे बड़ी सफलता कही जा सकती है कि अब तक सरकार पर बस्टचार का कोई दाग नहीं है रफाल के बड़े घोटाले का आरोप बिपक्छ लगाता रहा हो मामला सुप्रीम कोट ने भी पूचा है मगर इससे करॉप्शन की बात फिलहाल परमानित नहीं हो सकी है मुदी कैबिनेट में सामिल होकर के मंत्री भी प्रशचार के कई मामलों में घिरता नजर नहीं आया है चिटपुट अरोप जरूर लगते हैं वहीं यूपिये में मनमोहन सरकार ने कोईला एस्पेक्टम टूजी कॉमन वेल्थ आदर्स स्केम जैसे घोटाले सूर्खियों में जिसकी कीमत भी 2014 में लोग सबाचुना में मनमोहन सरकार को चुकाने पड़ी नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वर्ष 2014 में देश की जनता को बैंकिंग से जोडने के लिए जन्धन योजना की घोशना की गई थी इस योजना के तहट 31.3 एक कड़ोर लोगों के बैंक खाते खुले गए एक सबताह में सबसे अधिक 1.808 लाख बैंक खाते खुलने वर पर गिनिज बुक अफ वर्ल्ड रिकोर्ड में नाम दर्ज करा है दरसल अजादी के 68 साल बाद भी देश की बड़ी अबादी बैंकिंग सेवा से दूर रही उसके बाद बचत और संस्थागत करज लेने के लिए कोई जरिया नहीं था प्रधानमत्री नरेंद्र मोदी ने इसके लिए 28 अगस्ट को प्रधानमंत्री जंधन यूजना की सुरुआत की थी देश में बैंक के कैम्प लगा करके वंचित लोगों को खाते खोलने उन्हें बैंकिंग सुभिधा से जोड़ा गया था जिया दोस्तों प्रधानमत्री मोदी ने 15 अगस्ट 2015 में लाल कीले से 18,000 गाउं के बिजली पहुचाने की खोशना है इस गाउं में आजादी के 7 दसक बाद भी बिजली नहीं पहुची इसके लिए 1000 दीनों का टार्गेट रखा गया था अप्रिल 2018 में तैसीमा 10 माई को 12 दिन पहले ही यह लक्ष हासिल कर लिया गया था मणिपूर के सेनापती जिले के लिहां की आखरी गाउं बच गया था जिसे अप्रिल 2018 में नेशनल पावर ग्रिट से जोड़ा गया गरीब भी गैस चुला का खाना बना सकते हैं इस मकसद से मोधी सरकार ने उजवला योजना लागू की यह योजना ग्रामिन छेत्रों में रहने वाले उस परिवार के लिए मददगार साबित हुई जिसके पास गैस कनेक्शन नहीं था और उन्हें खाना बनाने के लिए ज स्वक्ष भारत अभियान के जरी हैं देश की जनता को स्वक्षता के प्रती जागरूख बनाने में सफल हासिलता किये हैं संदेश दिया है कि सफाई सरकार की नहीं जनता की भी जिमेदारी है प्रधानमत्री मोदी ने अपने कारेकाल से पहले ही इसकी सुरुवात की थी स्वक्ष भारत अभियान मिशन के तहट देश भर में सवा साथ कॉलर टॉलेट बनाने पर सरकार ने दावा किया है कि उसके को बदल दिया है दो अक्टूबर 2014 को देश भर में एक राष्टी अंदोलन के रूप में स्वक्ष भारत मिशन की सुरुवात की गई थी प्रधानमती नरेंद्र मोदी ने खुद मंदिर मार्ग इस्थित पुलिस स्टेशन पर सफाई अभियान का सुभारम भी किया था